Sura mere majjapamma daṭṭhāna veramaṇī sikkhāpadaṃ samādiyāmi. Buddhaṃ.
रक्षाबंधन। अगर आप इतिहास में जाएंगे तो आपको रक्षाबंधन नाम का जो राखी या रखड़ी बांधने का फेस्टिवल जो भारत के नॉर्दर्न एरिया के अंदर जो उत्तरी भाग में मनाया जाता है, उसका कोई इतिहास, कोई जिक्र, कोई चीज़ आपको नहीं मिलेगी। आप पुराणों में जाएंगे तो आपको अलग-अलग तरह की बातें होंगी। पुराण मतलब पुरानी बातें, पर उनका कोई ऑथेंटिकेशन नहीं है, उनका कोई ऐसा प्रमाण नहीं है जिससे ये बात साबित हो सके कि वो बात ऐतिहासिक है, सच है। आज के समय जो भारत के अंदर एक फेस्टिवल बचपन से पढ़ाया जाता है, जब ख़ास तौर से हम ऐसे या निबंध लिखने के लिए बच्चों को बोलते हैं, दूसरी क्लास में, तीसरी क्लास में, चौथी क्लास में, पाँचवीं क्लास में, छठी क्लास में, कि आप निबंध लिखिए, तो कुछ निबंध रटवाए जाते हैं। होली का, दीपावली का, रक्षाबंधन का, ये इस तरह के निबंध होते हैं जिनमें सोचने समझने की शक्ति बंद हो जाती है और हमको ये बताया जाता है कि ये बात बचपन से पढ़ते आ रहे हैं तो ये सच ही होगी और सारे लोग मानते हैं, पर इस पे कहीं कोई तर्क वितर्क या बात नहीं होती। आप अगर सारी भी किताबें खंगाल लेंगे तो आपको कहीं भी आज के तरह का जो रक्षाबंधन का फेस्टिवल है वो नहीं मिलेगा। बुद्ध के इतिहास में अगर आप जाते हैं, बुद्ध से पहले जाते हैं तो रक्षाबंधन का फेस्टिवल नहीं मिलता। पर बुद्ध के मरने के बाद एक घटना घटी। बुद्ध जब मर गए, उन्होंने अपना शरीर छोड़ दिया, तो वहाँ एक नया नया जो ताज़ा ताज़ा भिक्खु बना था वो उछलने लगा कि अब तथागत बुद्ध चले गए, उनके कठोर नियम हमें बड़े परेशान करते थे, अब हम अपनी मर्जी से नियम बना के धम्म को चलाएंगे। ऐसा जानकर जो वहाँ अच्छे भिक्खु थे, अरत पुराने भिक्खु थे, पके हुए भिक्खु थे, उनको चिंता हुई कि जो बुद्ध ने सारे के सारे सूत्र दिए हैं, जो बातें बोलती थी बुद्ध ने जो बताई हैं, उनको सूत्र का नाम बोला जाता था, बाद में इसको सूत्र कहा गया। सूत्र उस समय के जो चौपाए, दोहे या तिपाए या जो भी बात वो कही गई, वो सारी सारी सूत्र बोली जाती थी। इनकी संख्या चौरासी हजार टोटल थी। बयासी हजार बुद्ध के द्वारा कही गई बातें यानी सूत्र, और दो हजार उनके अच्छे पके हुए शिष्यों के द्वारा कही गई बातें। तो चौरासी हजार टोटल सूत्र थे। तो जो पके हुए लोग थे, भिक्खु थे, उन्होंने ये निर्णय किया कि इन सूत्रों का बंधन करेंगे, क्योंकि वो बिखरे हुए थे। उस समय तक कागज नहीं था, उस समय तक पेन नहीं था, उस समय तक अक्षर भी नहीं था, उस समय तक कोई लिपि भी नहीं थी। इसलिए कंठस्थ यानी कंठ के अंदर, गले के अंदर स्थित, यानी कि उनको मेमोराइज करके, उनको याद करके रखा जाता था।
तो सारे भिक्खुओं की 500 भिक्खुओं की एक सभा लगाई गई सतपर्णी गुफा के पास में, और वहाँ 500 के 500 भिक्खु आए और उन्होंने जो भी सुना और जिस संदर्भ में सुना उस संदर्भ के साथ में वो बात वहाँ बताई और बाकी भिक्खु ने उसको तस्दीक किया। तस्दीक मतलब उसको कहा कि हाँ ऐसा ही हुआ था, उसकी गवाही दी, उसके विटनेस बने और इन बातों को लगातार लगातार सीरियल वाइज करके एक साथ याद करने के लिए जो भाड़क होते थे, भाड़क मतलब जो कुछ ले देकर, कुछ खर्चा पानी लेकर, कुछ खाने के सामान लेकर, कुछ वस्तु लेकर, कुछ पैसा लेकर उन बातों को ऐसा का ऐसा ही सुनाया करते थे। आज के समय आप उनको समझ सकते हैं कि जैसे आपका कंप्यूटर है, उसमें जो भर दिया वही सुनाता है। तो भाड़कों को और भिक्खु भी ये काम क्या करते थे कि वो कंठस्थ याद रखते थे, तो उनको सारी की सारी बातें याद करके और वो सीरियल में करके बांधी गई। तो ये जो रखा सूत थे उनका बंधन हुआ, यानी जो बुद्ध ने मनुष्य की रक्षा के लिए, रक्षा के लिए, मनुष्यता की रक्षा के लिए, रक्षा के लिए, जानवरों की रक्षा के लिए, व्यापारियों की रक्षा के लिए, राजा की रक्षा के लिए, प्रजा की रक्षा के लिए, प्रकृति की रक्षा के लिए, सारे जीवों की रक्षा के लिए और पूरे परलोक यानी कि यूनिवर्स की रक्षा के लिए जो सूत्र बताए थे, उन सूत्रों का बंधन हुआ। उसके बाद में उस बंधन को याद करने के लिए, क्योंकि धम्म चला गया, लोग जो धम्मिक थे वो चले गए, भिक्खु खत्म हो गए, खत्म कर दिए गए, पर बातें रहीं और वो एक परंपरा बन गई कि इस दिन हमारे सूत्रों का रक्षण हुआ था, रक्षण हुआ था, तो हम इसको धागा बांध के या इसको मेमोराइज करके, इसको याद करके किसी सिंबल के रूप में जाने और माने। ये बहन भाई का जो राखी बांध के एक दूसरे का रक्षा करने का है, ये कोई परंपरा कहीं दिखाई नहीं देती दूर दूर तक भी। कहीं कहीं पति पत्नी एक दूसरे की रक्षण करते हैं, रक्षा के लिए बांधते हैं, पर बहन का भाई के प्रति या भाई का बहन के प्रति रक्षा करने का सूत्र बांधकर प्रतिज्ञा करने का बड़ा अजीब सा मामला है। क्योंकि आप साल दर साल अगर राखी बांध के ये याद दिलाते हैं कि भाई तू मेरी रक्षा करना, इसका मतलब भाई काम का नहीं है। भाई को भी अगर याद दिलाना पड़े कि तू बहन की रक्षा करेगा या पति को याद दिलाना पड़े कि तू पत्नी की रक्षा करेगा, तो इससे ज़्यादा घटिया बात कोई हो नहीं सकती मानव संबंधों के अंदर। क्योंकि बहन भाई एक दूसरे से खून के रिश्ते से बंधे होते हैं, धागे का रिश्ता तो तीन ना तेरह में इसका कोई मतलब नहीं बनता। तो क्या बहन भाई का रिश्ता इतना कमज़ोर कर दिया गया कि बहन भाई को आपस में एक दूसरे की रक्षा के लिए, या बहन इतनी कमज़ोर कर दी गई कि भाई को रक्षा के लिए उसको धागा बांध के एक बॉन्ड, एक याद दिलाने की आवश्यकता पड़ी? इसलिए ये बात गले नहीं उतरती। दूसरी बात यह है कि अगर महिलाएं कमज़ोर कर दी गईं और महिलाओं की रक्षा करनी थी, रक्षण करना था, तो सभी महिलाओं के लिए क्यों नहीं?
माता के लिए क्यों नहीं, पत्नी के लिए क्यों नहीं, दादी के लिए क्यों नहीं, दादा के लिए क्यों क्यों नहीं, मौसी के लिए क्यों नहीं, बुआ के लिए क्यों नहीं, बेटी के लिए क्यों नहीं, तो खाली बहन के लिए क्यों? ये बात भी बिल्कुल सिरे से गले में नहीं उतरती है। इसके अलावा जो छोटे छोटे बच्चे हैं उनकी रक्षा कौन करेगा, कौन उनको धागा बांधेगा, कौन उनकी रक्षा करेगा और रक्षा करने वाले की रक्षा कौन करेगा? ये बातें बेकार की बातें हैं, अगर आप लॉजिक पे कसेंगे तो दूर दूर तक समझ में नहीं आती। और पूरी दुनिया में भारत के उत्तरी क्षेत्र में ही होती हैं ये घटनाएं, कहीं और पूरे भारत में भी नहीं है और पूरी दुनिया में तो कहीं है ही नहीं। इसलिए वो जो घटना पुरानी घटी, जिस घटना के आधार पर बुद्ध के चौरासी हजार सूत्रों का रक्षण हुआ और वो आज तक भी सुरक्षित हैं, सुरक्षित हैं, सुरक्षा है उनकी, रखा सुरक्षा है उनकी कि वो सारे के सारे Suttpitaka में, विनय पीटक में और अभिधम्म पीटक में ऐसे के ऐसे ही सुरक्षित हैं, सुरक्षित हैं, सुरक्षित हैं। तो रक्षाबंधन का जो फेस्टिवल है ये बुद्ध के बाद का, बुद्ध के सूत्रों की रक्षा करने का एक उत्सव, एक फेस्टिवल है जो लोग मनाते हैं। आज इसका रूप बदल गया है, प्रारूप बदल गया है, उससे फ़र्क नहीं पड़ता क्योंकि धीरे-धीरे सारी बातें क्लियर होती जा रही हैं कि कौन सा फेस्टिवल कब का है, कौन सा फेस्टिवल कैसे बना, क्या इसके कारण रहे, क्या इसके निवारण रहे, क्यों ये बना, क्यों नहीं बना। और बताते हैं कि ऐसा ही जो समण महावीर हैं उनके अंदर भी, क्योंकि उनके सूत्रों का भी रक्षण किया गया, वहाँ भी ये मनाया जाता है। तो बौद्धों में यानी महासमण गौतम बुद्ध और महासमण महावीर, इन दोनों ही के फैसलों, फेस्टिवल को रक्षण सूत्र के हिसाब से मनाया जाता है। और ये भारत का उनके बाद का, क्योंकि महावीर और बुद्ध दोनों लगभग एक ही समय के थे। महावीर पहले एक्सपायर हो गए जबकि वो 19 साल बड़े थे बुद्ध से, और बुद्ध बाद में एक्सपायर हुए, पर दोनों का काल समकाल है, इसलिए दोनों ही महासमण थे, दोनों ही समण थे। ये फेस्टिवल समणों का फेस्टिवल है। बुद्ध के सूत्र, महावीर के सूत्रों का, जीवन जीने के सूत्रों का, जीवन जीने के बचाने के सूत्रों का और मानवता के सूत्रों की रक्षा करने का फेस्टिवल है। संघं नमामि, संघं नमामि, संघं नमामि। आप सभी से ये निवेदन है कि अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगती है या बाकी वीडियो अच्छी लगी हैं और आपको लगता है कि धम्म की वीडियो किसी को और मिलनी चाहिए या किसी को गिफ्ट में भेजनी चाहिए या किसी भाषा में कन्वर्ट करके आगे बढ़ानी चाहिए या प्रिंट में किताब में छापनी चाहिए या इसकी जो ऑडियो है उसे निकाल के भेजना चाहिए या इसका किसी पार्ट को इस्तेमाल करना चाहिए, तो आपको लिबर्टी है, आपको छूट है। ये सभी कॉपीराइट फ्री हैं। आप अपने फेसबुक पे, अपने पेज पे, अपने ट्विटर पे या अपने हैंडल पे या लिंक को कहीं भी शेयर कर सकते हैं।
कहीं भी चला सकते हैं। आप यूट्यूब पे भी चला सकते हैं, अपने नाम से चला सकते हैं। इसके लिए इजाज़त लेने की या परमिशन ले लेने की बिल्कुल भी ज़रूरत नहीं है। आप इसको अपना मान के चलाएं, क्योंकि धम्म सबका है। हम जो बताते हैं वो भगवान बुद्ध का है या महापुरुषों का है, उन्हीं की बात को सरल भाषा में बताते हैं। हमारा सिर्फ इतना राइट है इस पर कि हम इसको लोड कर देते हैं, बाकी सारी ये पूंजी आपकी है। धन्यवाद।
Dhammam saranam gacchami.
Buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dhammaṃ saranam gacchami.
Dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Saṅghaṃ saranam gacchami.
Saṅghaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi buddhaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchami.
Dutiyampi dhammaṃ saraṇaṃ gacchāmi.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Dutiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi buddhaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi dhammaṃ saranam gacchāmi.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchami.
Tatiyampi saṅghaṃ saranam gacchāmi.
Sādhu, sādhu, sādhu.